हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका स्टडी हैक चैनल पे। आज का क्लास होने वाला है vocabulary बेस पे और इसको हम सीखे एकदम बेसिक लेवल से, जिनको कुछ भी नहीं आता होगा vocabulary में वो भी सीख सकेंगे, क्योंकि हम इसमें टेक्निक यूज करेंगे Mnemonics का और पिक्चर का, ताकि हमें ये चीज़ ज़्यादा दिन तक याद रहे और exam में बहुत हेल्पफुल हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्लास। और इस क्लास में आपके लिए बहुत कुछ सरप्राइज भी है, तो क्लास में लास्ट तक बने रहें और जाने कि क्या-क्या सरप्राइज है। तो इसमें हम बात करेंगे vocabulary ए से जेड तक सारी vocabulary की। तो पहली vocabulary की बात करते हैं एब्रेविएट। एब्रेविएट का मीनिंग होता है संक्षिप्त। इसका Synonyms हो गया shorten, reduce, abridge, truncate, contract. Antonyms हो गया लेंथेन, एक्सपैंड, एलोंगेटेड। अगर हमें एब्रेविएट याद करना है कि शब्द ऐसे याद क्या होंगे, तो इसके Mnemonics है कि अब ले लीजिए एब्रेविएट से, अब बहुत हुआ, बहुत बड़ा कर लिया, अब हमको चीज़ें को छोटी करनी होगी। अगर मान लीजिए कि आप ए बी से अब ले लीजिए और एट से खाना, और बी आर ई से ब्रेड ले लीजिए कि आपको बहुत सारा ब्रेड मिल गया, तो अब क्या कहोगे नहीं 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 अब बहुत हो गया, इतना ब्रेड नहीं खाना, सुबह से मैं ब्रेड खा रहा हूँ, तो आप उसको कम कर देते हो, शॉर्ट कर देते हो। फॉर एग्जाम्पल देख लो आपकी मिस्टर लिखते हैं ऐसे, लेकिन अगर हमें शॉर्ट में लिखना हो तो एम आर डॉट लिख देते हैं, कॉरपोरेशन को लिख देते हैं कॉर्प, माइल्स पर आवर को एम पी एच, न्यूयॉर्क को एन वाई। तो आप इसको रिलेट करके याद कर सकते हो कि अब ब्रेड ज़्यादा नहीं खाना मुझे, अब उसको कम करो, रिड्यूस करो, शॉर्ट करो। ठीक है, नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। नेक्स्ट वर्ड है एब्डिकेट। एब्डिकेट मतलब त्यागना, अबेंडन। Synonyms हो जाएंगे इसके रिटायर, रिजाइन, क्विट, और Antonyms हो जाएंगे इसके एक्सेप्ट, टेक ऑन। एब्डिकेट मतलब हो गया त्यागना। अगर हम इसके Mnemonics की बात करें तो ऐसे कर सकते हैं, अब मेरे से डिक्टेट से लिख सकते हैं कि अब मेरे से लोगों को दिक्कत आ रही है, मैं जिस पोस्ट पे हूँ, जिस कुर्सी पे हूँ या जहाँ कहीं भी हूँ, जिस जगह पे, तो लोगों को अब मेरे से दिक्कत आने लगी, तो मैं क्या करूँगा, मैं अपना त्याग दे दूंगा, रिजाइन दे दूंगा या उस चीज़ को छोड़ दूंगा ताकि लोगों को फर्दर दिक्कत ना हो। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि ये बंदा है सो अपना राजपाट छोड़ के जा रहा है, क्योंकि त्याग दिया इसने, स्वेच्छा से अपना सब कुछ त्याग दिया, एब्डिकेट। अब मेरे से दिक्कत होने लगी, डिक से दिक्कत रख लीजिए, दिक्कत होने लगी तो अब मैं ये चीज़ छोड़ दूंगा। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है एबेटर। एबेटर का है मतलब अपराध में सहयोगी। Synonyms हो गए इसके सपोर्टर, कोलैबोरेटर। कोलैबोरेटर से आप देख सकते हैं इंस्टाग्राम फेसबुक पर भी आता है ऑप्शन कि आप कोलैबोरेट कर सकते हैं दूसरों के साथ। इसका पॉजिटिव वे भी है कि नहीं कुछ बनाना हो तो उसके साथ कोलैबोरेट कर सकते हैं। Antonyms होंगे इसके फोर। अब देखिए एबेटर हो गया, अगर इसका हम Mnemonics निकाले तो होता है ना कि हम दोस्तों को कहते हैं कि तुम शर्त लगा लो, तुम मेरे साथ ये काम नहीं कर पाओगे, तो क्या करता है दोस्त मेरा, आपका हो मेरा हो, तो अगर हम उसे शर्त देते हैं, उसे उकसाते हैं, तो वो आपको उस काम में साथ देने लगता है, चाहे वो नहीं देखता गलत काम है या सही काम है। तो अब वेट, वेट से होता है शर्त लगाना कि अब अगर वेट करोगे अपने दोस्तों से तो कुछ गलत काम में अगर वेट कर रहे हो तो वो आपका साथ देगा। तो अबेटर हो गया अकम्प्लिस, जो आपका सहयोगी हो, साथ दे गलत काम में भी। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है एबिलिटी। एबिलिटी का है योग्यता। Synonyms हो जाएंगे पोटेंशियल, कैपेसिटी, एक्सपर्टाइज, एप्टीट्यूड। और Antonyms की बात करें तो हो जाएगा इनएबिलिटी, इनकैपेसिटी। तो एबिलिटी का है कैपेसिटी। तो इसके Mnemonics कैसे याद करते हैं? अब, अब वक्त है, लिट मतलब होता है कुछ जलाने का, कि अब अपने अंदर के जो भी हमारे डिजायर है उसको जलाओ, कुछ नया करने की चाह रखो। तो अब अपने अंदर प्रज्वलित करो कोई एबिलिटी को। तो एबिलिटी हो गया उससे कि अगर मान लीजिए कि मुझे सिंगिंग आती है लेकिन मैं बहुत दिन से नहीं गा रहा हूँ, तो अब वक्त है कि अपने अंदर के उस जोश को जगाओ। लिट मतलब जगाना, अब जगाओ, जगाओ आग। सिंगिंग ये एबिलिटी हो गई। डांसिंग आता है तो dancing, swim, surf, skate, roller skate, तो इन सबको ऐसे Mnemonics छोटे छोटे याद कर सकते हैं रिलेट करके कि अब वक्त है अपने अंदर साहस को जगाने का कि जो काम कर रहे हैं उसको करें। तो योग्यता अपने अंदर जगाने का, एबिलिटी। नेक्स्ट वर्ड, नेक्स्ट वर्ड है अब्लेज, जलता हुआ, उत्तेजित, फ्यूरियस। अगर आपने मूवी देखी होगी तो ये मूवी है फास्ट एंड फ्यूरियस, तो इस इमेज से याद रख सकते हैं कि फ्यूरियस होता है एब्लेज का मीनिंग। Synonyms हो गया इग्नाइट, बर्निंग। Antonyms की बात करेंगे तो हो गया एक्सटिंग्यूश। अगर अब्लेज का बहुत ही अच्छा Mnemonics याद कर सकते हैं कि मम्मी लोग हमें डांटती है कि अब लेजी बने रहे तो फ़ोन को आग लगा देंगे। हम लोग अगर फ़ोन लेके सोए रहे तो मम्मी क्या कहती है कि अगर फ़ोन देखते हो कि अब अगर लेजी वाला काम किया, आलस लाए, तो अब तुम्हारे फ़ोन को जला देंगे। तो अब अगर लेजी होंगे तो फ़ोन जलेगा, तो जलना यहाँ से याद कर सकते हैं, जलता हुआ। तो छोटे छोटे Mnemonics आप याद कर सकते हैं ऐसे। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे O W S, one word substitution की। तो पहला है अबेटोर। अबेटोर मतलब कसाई खाना। कसाई खाना कौन सा जगह, ऐसा जगह जहाँ पे एनिमल सबको काटा जाता है ताकि उन्हें बेचा जा सके फूड के लिए। इसके Synonyms हो सकते हैं स्लॉटर हाउस। चलिए नेक्स्ट की बात करें। एबॉट। एबॉट मतलब होता है मठ गुरु, the superior of a monastery, कि किसी भी मठ के जो सुपीरियर होते हैं उन्हीं को मठ गुरु कहते हैं। अगर मान लीजिए हमारे यहाँ कोई मठ है तो उसमें एक गुरु होते हैं जो ऐसा ध्यान में लगे रहते हैं, वही वही होते हैं हमारे मठ, मठ के गुरु, तो उसको कहते हैं एबॉट। ये देख रहे हैं पोप, क्रिश्चियन में देख ले तो पोप होते हैं मठ के गुरु, वहाँ अगर उनका मठ हो कोई तो उसके मठ गुरु होते हैं। तो इमेज से आपको ज़्यादा दिन तक चीज़ें याद रहेंगी।
नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट है एब्रेविएशन। अभी बताया था एब्रेविएशन का, अभी हमने Synonyms में पढ़ा था। तो एब्रेविएशन का होता है संक्षेपण, मतलब छोटा करना, short hand form of word या फ्रेज का। इसका Synonyms शॉर्ट एंड प्रिसाइज। जैसे अगर हम लोग चैटिंग करते हैं तो उसमें यूज करते हैं प्लीज़ के लिए पी एल जेड लिख सकते हैं, एस ऐप लिखते हैं एज सून एज पॉसिबल के लिए, lol laugh out louder, O M G, oh my god, T H X thanks के लिए। तो ये सब क्या है कि बड़े बड़े फॉर्म्स को छोटा कर देना, एकदम शॉर्ट फॉर्म में लिख देना। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। तो नेक्स्ट है एब्डिकेट। एब्डिकेट अभी हमने Synonyms में पढ़ा है, पद का त्यागना, एब्डिकेट करना पद से त्यागना। To give up one's authority और थ्रोन, कि अब हम लोगों को मेरे से दिक्कत हो रही है, मैं बहुत बड़ा मैं बहुत बुरा डिक्टेटर था, तो अब क्या करूँगा मैं, एब्डिकेट कर दूंगा, त्याग दूंगा अपने पद को ताकि लोग खुश रहे। रेनॉन्स, सरेंडर, कीप अप, यही होते हैं इसके Synonyms की बात करें। और एक और वर्ड होता है एब्डिकेशन, देखते हैं आगे है या नहीं। हाँ, तो आ गया ये वर्ड। एब्डिकेशन का मतलब होता है पद त्याग। तो ये एक एक्ट होता है, जो हम पद छोड़ रहे हैं उसका जो कला होता है, एक्ट मतलब होता है आप जो कर रहे हैं आपका कार्य, तो छोड़ने का, थ्रोन को छोड़ने का जो कार्य होता है उसको एब्डिकेशन कहते हैं। उसका भी मीनिंग सेम ही है, पद त्यागना। तो चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे इडियम्स एंड फ्रेजेस की, और इसको भी हम पिक्चर के माध्यम से समझेंगे ताकि हमारे लिए समझना आसान हो जाए। A bad hair day, bad hair day का होता है मनहूस दिन, a day on which everything seems to go wrong. ऐसा दिन जिस दिन आप सुबह उठे, नहाने गए, कंघी किया, बाल बिगड़ गए, तो आपको लगा कि अरे यार आज तो मेरा बैड हेयर डे है, मेरे बाल ही बिगड़ते जा रहे हैं, तो आज पता नहीं क्या क्या होगा मेरे साथ, दिन में क्या क्या बिगड़ने वाला है। तो अगर आपको जब ऐसा लगे तो सबसे बढ़िया है कि उस दिन आप घर पे रहो। तो कह सकते हो ए बैड हेयर डे, मनहूस दिन, सुबह उठा बाल ही खराब थे तो सारा काम ही खराब हो गया। तो नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट है अ बैड पैच, कठिनाई का दौर, ऐसा दौर जब कठिनाई हो, ए पीरियड ऑफ डिफिकल्टी, ऐसा सिचुएशन चल रहा हो जब डिफिकल्टीज आ रही हो। मान लीजिए कि ये कपल है, पति पत्नी में झगड़ा हो गया, तो ये डिफिकल्टीज का ही दौर होगा, पति को खाना नहीं मिलेगा सुबह सुबह, बेचारे को खुद से बनाना पड़ेगा। तो ऐसे याद कर सकते हैं रिलेट करके, ए बैड पैच, झगड़ा हो गया, बैड पैच, एकदम कठिनाई का दौर है। या फिर आप कहीं घूमने गए, आपका टायर पंक्चर हो गई, फिर आप उसको बनाने के लिए मटेरियल खोज रहे हैं लेकिन आपको सारे कुछ मिल नहीं रही है, तो ये भी एक बैड पैच डे हो गया। A few week ago he found himself in a bad patch, ऐसे करके सेंटेंस भी फॉर्म होते हैं। तो नेक्स्ट करते हैं बात। नेक्स्ट इडियम से अ बेड ऑफ रोजेज, मतलब आरामदायक स्थिति, ऐसा सिचुएशन जहाँ पे आपको सब कुछ मिले, एकदम आरामदायक सिचुएशन। अगर आपको मखमल जैसे बिछावन मिले, बेड हो, तो आप क्या हो, आपके लिए बहुत हैप्पी सिचुएशन होगा, कोई चीज़ की कमी ही नहीं है।
तो एग्जाम्पल ले सकते हैं कि इसका यूज कैसे हो सकता है। Weight loss is a challenging task, not a bed of roses. कि वेट लॉस करना एक बहुत बड़ा चैलेंज टास्क है, कोई आसान काम नहीं है कि कोई अपना वेट गेन कर रखा है तो वो लूज करे, उसके लिए बहुत सारे एक्सरसाइजेज भी करने पड़ते हैं। चलिए नेक्स्ट की बात करें तो नेक्स्ट है अ बी हाइव, व्यस्त जगह। तो अगर हम बात करें कि मधुमक्खी के छत्ते की, तो मधुमक्खी के छत्ते एकदम बिजी होते हैं। अगर आप कहीं छत्ते देखें तो ऐसा कभी नहीं दिखेगा आपको कि छत्ता खाली हो। अगर एक मधुमक्खी उड़ रहा हो, दस आएंगे दस जाएंगे, तो आते जाते रहते हैं। ऐसा सिचुएशन कहाँ क्रिएट हो सकता है? अगर मान लीजिए कहीं ऑफिस में काम कर रहे हैं, वहाँ पे कोई सुंदर लड़की आ गई, कोई मैडम आ गई, तो क्या होता है सारे जो भी एम्प्लॉय वर्क करते हैं तो सब एक साथ लाइन लगा देते हैं उनको देखने के लिए, या फिर किसी कहीं पे कुछ फ्री का बट रहा हो तो सब लाइन लगा देते हैं, बी हाइव एकदम बिजी हो जाता है चीज़। तो ऐसा करके आप रिलेट करके याद कर सकते हैं चीज़ों को। नेक्स्ट है अ बिग ड्रॉ, बहुत बड़ा आकर्षण, ह्यूज अट्रैक्शन। अ बिग ड्रॉ कैसे हो सकता है कि ऐसे देख सकते हैं कि द बिग बिलियंस डे जैसे बहुत सारे ई कॉमर्स हैं, बहुत कुछ देते हैं कि आज फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट होगा तो इस वीक में सेवेंटी परसेंट डिस्काउंट पे चीज़ें मिलेंगी। तो ये आकर्षण का एक बहुत बड़ा केंद्र होता है। लोग कहते हैं अरे चलो मुझे वो चीज़ें सत्तर परसेंट डिस्काउंट पे मिली, अस्सी परसेंट मिली है। तो सबसे बेस्ट एग्जाम्पल इसका ई कॉमर्स है, जो कि हमें बिग ड्रॉ देते रहते हैं। तो इससे हम याद कर सकते हैं, हमें शॉपिंग करना हो तो हम क्या चाहते हैं, ए बिग ड्रॉ, बहुत बड़ा आकर्षण जहाँ पे हो, एकदम जहाँ पे भीड़ लगा हो, एकदम छूट मिल रही हो, तो वो आकर्षण का केंद्र ही होता है। नेक्स्ट बात करते हैं तो आपके लिए खास यही है कि एक पेंडोरा बॉक्स होगा, हर में, हर क्लास में एक पेंडोरा बॉक्स होगा, भानुमति का पिटारा। इस पिटारा में आपको कुछ ऐसी चीज़ें मिलेंगी जो exam के लिए आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगी। तो चलिए जानते हैं कि आज के पेंडोरा बॉक्स में क्या है। तो पेंडोरा बॉक्स में, आज के पेंडोरा बॉक्स में सौ ऐसे रूल्स ग्रामर के जिसकी मदद से हमें एरर डिटेक्शन और सेंटेंस इंप्रूवमेंट में बहुत मदद मिलेंगी। तो हम डेली एक ऐसे ऐसे गोल्डन रूल की बात करेंगे जिससे हमारा vocab तो हो ही रहा है, साथ साथ हमारा ग्रामर भी प्रिपेयर हो जाए, ताकि हम exam में फुल टू रेडी रहे, हमारा कभी कुछ गलत ना हो। तो आज बात करेंगे सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का एक रूल। तो एक ये रूल कहता है कि अगर दो सिंगुलर सब्जेक्ट एंड से जुड़े हो तो यूजुअली वो जो वर्ब लेंगे वो प्लूरल होंगे। जैसे एग्जांपल देख सकते हैं, अगर ऐसे लिखा हो Hari and Ram is here, तो इज यहाँ पे इनकरेक्ट है क्योंकि हमें एंड से जुड़ा हुआ दो सिंगुलर सब्जेक्ट दिख रहा है, तो यहाँ पे प्लूरल वर्ब की जरूरत होगी। तो करेक्ट इसका बनेगा Ram, Hari and Ram are here. चलिए, तो आपको एक एक रूल डेली मिलेंगे, तो ऐसे vocab भी हमारा रेडी हो जाएगा, फिर हमें एक रूल्स का सेट भी मिल जाएगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो एरर डिटेक्शन वाले क्वेश्चन, सेंटेंस इंप्रूवमेंट वाले हो जाएंगे, तो मैक्सिमम पार्ट हमारे exam के लिए कवर हो जाएगा एक ही क्लास से।
नेक्स्ट हमारा सेशन होगा एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, जो रिसेंट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होंगे, बहुत पुराने नहीं, Synonyms Antonyms सारे vocab के होंगे, ताकि हमें पता चलता रहे कि प्रीवियस ईयर भी हमारा तैयार हो और हम क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर पाए। जैसे जैसे हमारा डे बाय डे vocab की डे क्लासेज बढ़ती जाएंगी तो हमें सारी चीज़ याद हो जाएंगी, तो हमारे लिए बहुत ईजी हो जाएगा करना। अभी बहुत लोगों को डिफिकल्टीज आ रही होंगी, आएंगी इसमें करने में, क्योंकि उन्होंने ज़्यादा नहीं पढ़ा है, लेकिन धीरे धीरे सब नॉर्मल हो जाएगा, ईजी हो जाएगा उनके लिए। तो मैं दूंगा आप लोगों को दस सेकेंड का टाइम और आपको आंसर बताना है। हमें Antonyms बताना है सिंग का इन शब्द में से ढूंढ के। Group of work together to create Christmas parade themes which are then carried out in floats, musical groups and strolling figures. तो चलिए टाइम समाप्त हो गया, आप लोगों ने अभी तक आंसर दे दिया होगा कि सिंग का Antonyms होगा फ्लोट्स, ठीक है। और क्रिएट का मतलब होता है किसी चीज़ को क्रिएट, मेड करना। परेड, जो हम परेड जुलूस देखते हैं, इसका Synonyms हो सकता है मार्च, मार्च भी है Synonyms, और इसको, इसका Synonyms हो सकता है सेरेमनी, सेरेमनी भी कह सकते हैं कि इसका Synonyms है। नेक्स्ट बात है स्ट्रॉलिंग। स्ट्रॉलिंग वर्ड का यूज होता है कि जब हम सैर करते हैं, एकदम टहलते हैं, कब कैसे टहलते हैं, एक एकदम स्लो पेस्ड में टहलते हैं, एकदम स्लो हो, रिलैक्स हो, शाम के समय जो रात को खाने के बाद एकदम स्लो रिलैक्स वे में टहलते हैं, उसको ही स्ट्रॉलिंग कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ईडियम पूछ रहा है, लाइक अ केक वॉक। तो चलिए देखते हैं किसका आंसर कौन देता है पहले। ऑप्शन ए है smooth surface, B pleasant experience, C easy task, D active. तो चलिए इसी के साथ आपका टाइम ओवर हो गया, आप लोगों ने आंसर दे रखा होगा। तो like a cake walk idioms का जो मीनिंग होता है वो होता है इजी टास्क। केक वॉक एकदम हल्का हल्का टास्क है जो कि कोई बच्चा भी कर सकता है, इतना आसान हो। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इसमें हमको Synonyms पूछा है वर्ड कंफ्यूजन का और चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो चलिए आप आंसर कीजिए इन वर्ड्स का कि इसका Synonyms कौन सा होगा। फर्स्ट है या सेकेंड है या थर्ड है या फोर्थ है। चलिए टाइम, टाइम समाप्त हो गया तो मैं इसका आंसर बता देता हूँ। कंफ्यूजन है, कंफ्यूजन का जो होगा ये होगा इसका सिनोनिम कोमोशन, कोमोशन। तो कंफ्यूजन मतलब क्या होता है, भ्रम। कंफ्यूजन का अगर हम हिंदी देखें तो क्या होता है, भ्रम या उलझन, ठीक है। और इंट्रेपिडिटी, इंट्रेपिडिटी एक नाउन है जिसका मतलब होता है ब्रेवरी, जिसका ब्रेवरी, जिसका सिनोनिम्स है ब्रेवरी। स्टैग्नेशन, स्टैग्नेशन का मतलब होता है शांत, शांत। इसके सिनोनिम्स की बात करें तो क्या क्या हो सकता है? काम, डलनेस, ये सब इसके सिनोनिम्स हो सकते हैं। परयूजुअल, परयूजुअल का होता है अवलोकन करना, यानी कि ध्यान से पढ़ना। अगर कोई भी चीज़ आपको मिलती है, कोई एग्रीमेंट होता है तो उसको बड़े ध्यान से पढ़ते हैं, तो उसको ही बोलते हैं परयूजुअल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है appropriate meaning of the given idiom all eye. All eye idiom का मीनिंग क्या होगा? Watching with anger, watching eagerly, watching with no interest, not watching at all. चलिए टाइम, टाइम हमारा एंड हो गया है। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ऑल आई है तो क्या होगा? वाचिंग ईगरली। अगर हम अपनी पूरी आंखें, ऑल आई, सारी आंखें लगाते हैं, क्यों लगाते हैं? कोई भी चीज़ को ईगरली वॉच करने के लिए हम उसमें देखते हैं कि आखिर है क्या इसमें, ईगर पूरा उत्सुकता से सारी आंखें लगाते हैं। अगर कोई चीज़ नया दिखता है तो हम ऑल आई ऐसे याद रख सकते हैं, हम उसको बहुत ही सावधानी पूर्वक देखते हैं और जिज्ञासा से भर के कि आखिर इसमें नया है क्या। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है antonyms of given one. Rebellion का एंटोनिम्स बताना है आपको, दस सेकेंड मिलेंगे। ऑप्शन फर्स्ट है अपराइजिंग, सेकेंड है लॉयल्टी, थर्ड है सेडिशन और फोर्थ है अलॉटमेंट। तो देखते हैं कौन बताता है आंसर। चलिए टाइम अप हो गया, तो मैं बता दूं कि इसका जो आंसर होगा वो होगा लॉयल्टी। एंटोनिम्स। रिवेलियन किसको कहते हैं? जो द्रोह करता है, राजद्रोह करे, रिवॉल्ट करे, इसका सिनोनिम्स हो सकता है रिवॉल्ट, रिवॉल्यूशन, अपराइजिंग भी इसके सिनोनिम्स हैं। बात करें तो सेडिएशन भी है, सेडिएशन भी इसका ही सिनोनिम्स है, रिवॉल्ट का ही। अलॉटमेंट होता है आवंटन करना, अलॉट करना, कोई भी चीज़ अलॉट करना, आवंटन करना, अलॉटमेंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है antonyms of the given word hospitality का एंटोनिम्स बताना है आपको, दस सेकेंड मिलेंगे आपको इसके लिए। पहला ऑप्शन है कंप्लेंट, सेकेंड है कॉर्डियलिटी, थर्ड है कोल्डनेस, फोर्थ है रैटफुल। तो चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। तो इसका सही एंटोनिम्स है कोल्डनेस। हॉस्पिटलिटी मतलब क्या होता है? मेहमान नवाजी। हमें पता है हॉस्पिटलिटी, हमारे यहाँ कोई मेहमान आता है तो हम उसकी मेहमान नवाजी करते हैं। तो ऑनर, रिस्पेक्ट, ग्रीटिंग हो सकता है इसका, ऑनर करते हैं और रिस्पेक्ट, ये सब सिनोनिम्स हैं। अगर हम बात करें कंप्लेंट की तो कंप्लेंट होता है शिकायत, जिसका सिनोनिम्स लिख सकते हैं चार्ज, ग्रेवमेन, ग्रेवमेन भी होता है, इसका सिनोनिम्स ही है ग्रेवमेन, ग्रेवमेन। कॉर्डियलिटी का मतलब होता है सरलता, सिंपलनेस जो हो गया, एम्पिकेबिलिटी होती है, कम्युनिटी होती है, सरलता, सरलता। कॉर्डियलिटी का मतलब होता है सरलता, जिसका और भी मीनिंग है कम्युनिटी, कमिटी बोल सकते हैं, और, और क्या बोल सकते हैं, एमिकेबिलिटी, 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 ये इसके सिनोनिम्स है। रैथफुल हो गया मतलब प्रकोप, रैथफुल होगा प्रकोप, किसी भी चीज़ का प्रकोप, इसको रेजिंग भी बोल सकते हैं, रेजिंग हो गया, या फिर इसका सिनोनिम्स हो गया फ्यूरियस, ये सब इसके सिनोनिम्स हैं। तो चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको ये सेशन कैसा लगा, आपको vocab में मज़ा आया या नहीं, कमेंट में ज़रूर बताएं। और आपका जो स्कोर रहा, जो आपने ये छः क्वेश्चन या पाँच क्वेश्चन जो भी थे, आप काउंट करना और बताना कि इसमें आपके क्या स्कोर रहा और आपको ये क्लासेज कैस, कैसी लगी, अपना विचार जरूर दें। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, चैनल को ऐसे ही क्लास के लिए सब्सक्राइब करें, आपको vocab आसानी से याद हो जाएंगे, ऐसे ऐसे वे में लाऊंगा। तो आज के लिए बस इतना ही, चैनल से जुड़े रहें। थैंक यू, जय हिंद।